हलो फ्रेंड्स माधव केसे चैनल में आपका स्वागत है आज मैं ये साटम के एक फेबरिक से लड़ू गोपाल के लिए फोसाग बिनाऊंगी तो पांच इंची की मैंने इसकी चोड़ाई रखी है यहां से मोड के सिलाई लगाएंगे जिरो साइज के लड़ू गोपाल को और एक नमर के लड़ू गोपाल को भी आप पहना सकते हैं यह मैंने सिलाई लगा दी है और इस तरह से इसमें सिल्वेटे ना लेंगे और बीच में सिल्वेटे लगाएंगे यहाँ पर सिल्वेटे गाल के मैं तयार कर लेती हूं इसको यह देखिए यहाँ पर मैंने पूरी सिल्वेटे डाल दी है दोनों फेवरिक को यहाँ से लेंगे और लेकर यहाँ पर पूरे में सिल्वेटे लगाएंगे सिल्वेटे एक भी ना आए यह देखिए यहाँ पर मैंने सिल्वेटे लगा दी है इस फेवरिक को पलट लेंगे तो यह मैंने पूरा पलट लिया है और सिल्वेटे को थोड़ा था प्रेस करेंगे इसके अंदर डोरी लगाएंगे तो डोरी मैंने पिन के अंदर लगाई है और यहाँ अंदर से पिन को लगाके डोरी अंदर पिरोएंगे इस तरह से मैं ये डोरी अंदर लगा दूँगी ये देखिए फ्रेंड से यहां पर मैंने डोरी बाहर निकाल दी है इसके अंदर डोरी मैंने अटेज कर दी है इस तरह से ये लड़ू गोपाल की पोसाख बनी है यहां पर उस सलवेटें डाल दी है मैंने तो यहां और बागी कुछ करने की जुरत नहीं है इस तरह से ये पोसाख मैंने बनाई है यहां पर मैं चोली बना रही हूँ चोली बनाने के लिए दू मैंने फेवरिक कट किया है इसके लंबाई मैंने 5 इंची की कटकी है चोड़ाई मैंने 2.5 की कटकी है आधा इंची सिलाई में जाएगा आधा आधा दुनों तरफ 4 इंची की चोली बनके तयार होगी तो यहां से लेके यहां तक सिलाई लगाएंगे और फिर हम इतको पलट लेंगे तो मैं यह चोली 4 इ लगाएंगे थोड़ी शिलाई छोड़के यहां पर शिलाई लगाएंगे दोनों तरफ से मैंने शिलाई लगा दी है बीच में मैंने थोड़ी शिलाई नहीं लगाई है तो इसे पलट लेंगे यहां से यह देखिए यहां पर मैंने खलट दिया है इसको और बची वे शिलाई है यहां पर इसे मोड के शिलाई लगा देंगे दोनों फेवरिक मैं इसी तरह से बना के तयार करूंगी यह देखिए एक बन गया है दूसरा भी मैं इसी तरह से बना के तयार करूंगी यह देखिए फ्रिंट्स मैंने दोनों बना लिया है और यहां पर खड़के शिलाई लगाएंगे एक यहां पर मैंने इतने दुरी में चलाइआ लगा दी है और यहां डुरी अटेश करेंगे तो मैंने डुरी भी अटेश कर दी है और यह पूरी पोसाख बनके तैयार और हो गई है इस तरह से मैं छुण पोटे लड़ों पाल के लिए पोसाख बनाई हूं प्रेंस वीडियों अचा लगे तो